घोसी का एक घोस्ट जो है वो दारा सिंह चौहान का पीछा नहीं छोड़ेगा। दारा सिंह चौहान को घोसी की जनता ने नकार दिया। वो भाजपा का गुणगान कर रहे हैं, कभी सपा का गुणगान करते हैं, कभी कांग्रेस का गुणगान करते हैं। उनकी कथनी और करनी में बहुत फर्क होता है। कब किसके साथ पलट करके वो चले जाएंगे इसको कहा नहीं जा सकता।
घोसी के उपचुनाव में जनता ने बता दिया कि दारा सिंह चौहान जो है एक दगे कारतूस हैं, अब उनकी कोई वैल्यू नहीं है।
भारतीय जनता पार्टी के पास कोई योग्य व्यक्ति नहीं बचा है जिसको एमएलसी बनाया जा सके।
एक कहावत है ना, गुड़ी दिखाता है, जहाँ जाए लाढ़ो रानी वहाँ पड़े पाथर पानी। ये सब दगे के दगे कारतूस हैं, इनका कोई वजूद नहीं है।
उत्तर प्रदेश के पूर्व डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा द्वारा खाली की गई विधान परिषद की सीट पर आज दारा सिंह चौहान ने नामांकन भरा और उनके नामांकन भरने के दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, दोनों उप मुख्यमंत्री समेत बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष, अपना दल के वरिष्ठ नेता आशीष पटेल, निषाद पार्टी के अध्यक्ष संजय निषाद और ओम प्रकाश राजभर यानी सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के नेता मौजूद रहे। एनडीए ने पूरी ताकत दिखाते हुए दारा सिंह चौहान का नामांकन कराया। उम्मीद ये जताई जा रही है बीजेपी की तरफ से कि दारा सिंह चौहान और ओम प्रकाश राजभर के मंत्री बनने के बाद लोकसभा चुनाव में इसका अच्छा खासा असर पड़ेगा और मिशन 80 के लिए पार्टी और मजबूत होगी। नामांकन प्रक्रिया पूरी होने के बाद बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष ने ये कहा भी कि मिशन 80 के लिए दारा सिंह चौहान और ओम प्रकाश राजभर एनडीए के लिए मददगार साबित होंगे, एनडीए मजबूत होगा, 80 की 80 सीटें एनडीए के झोली में आ जाएंगी। लेकिन ये क्या इतना आसान है? ये समझने के लिए इस समय हम प्रधानमंत्री जी का संसदीय क्षेत्र ये बनारस है जहां हम मौजूद हैं और ये, ये इसको जिला मुख्यालय कहते हैं। जिला मुख्यालय के सामने आप देखिए इस तरह के जो तस्वीरें हैं आपको यहाँ कभी ना कभी दिखाई देती रही होंगी, चूंकि लोग अपनी आ, मांग लेकर यहाँ धरना प्रदर्शन भी करते हैं, मांग पत्र भी देते हैं, तो इससे बेहतर जगह है नहीं राजनीतिक चर्चाओं पर विमर्श करने के लिए। तमाम लोग हमारे साथ हैं और हम बातचीत की शुरुआत करते हैं। आलोक जी, ये बताइए कि नामांकन हुआ, दारा सिंह चौहान ने नामांकन भरा, उम्मीद ये जताई जा रही है कि वो बीजेपी में आए हैं तो बीजेपी मजबूत होगी, ओम प्रकाश राजभर और वो मंत्री बनेंगे, एनडीए मजबूत होगा, 80 की 80 सीटें बीजेपी और एनडीए को जा रही है, सही है क्या?
देखिए, घोसी का एक घोस्ट जो है वो दारा सिंह चौहान का पीछा नहीं छोड़ेगा। दारा सिंह चौहान को घोसी की जनता ने नकार दिया, उसके बावजूद अगर उनको मंत्री बनाया जा रहा है तो इसका लाभ पार्टी को तो नहीं मिलना है। दूसरी बात, ओम प्रकाश राजभर जो हमेशा से भाजपा की खिलाफत करते आए हैं और केवल जो है वो ये चाहते हैं कि हम सत्ता के साथ जुड़े रहें, तो सत्ता के साथ जुड़े रहना ही उनकी एक उनका एक मकसद है।
लेकिन आजकल तो भाजपा के साथ है, खूब भाजपा का गुणगान कर रहे हैं।
वो भाजपा का गुणगान कर रहे हैं, कभी सपा का गुणगान करते हैं, कभी कांग्रेस का गुणगान करते हैं। उनकी कथनी और करनी में बहुत फर्क होता है। कब किसके साथ पलट करके वो चले जाएंगे इसको कहा नहीं जा सकता। आज उनको लाभ दिख रहा है कि मैं मंत्री पद पा जाऊंगा, इसलिए वो भाजपा का गुणगान करते नजर आ रहे हैं।
चलिए, यानी घोसी का घोस्ट दारा सिंह चौहान का पीछा नहीं छोड़ेगा। लारी साहब, ये बताइए कि बीजेपी अपने आप को दुनिया की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी बताती है, तो कुछ सोच समझ के ही दारा सिंह चौहान और ओम प्रकाश राजभर को मंत्रिमंडल में शामिल करने की अब एक जो प्रक्रिया है वो हम देख रहे हैं तेज हो गई है। कुछ सोच समझ कर ही तो दारा सिंह चौहान को विधान परिषद में लाया जा रहा है।
देखिए, चूंकि भाजपा ने दारा सिंह चौहान को वादा किया था उनको मंत्री बनाने के लिए, और इसीलिए समाजवादी पार्टी से उनको तोड़ के जो है अपने साथ उन्होंने शामिल किया। लेकिन घोसी के उपचुनाव में जनता ने बता दिया कि दारा सिंह चौहान जो है एक दगे कारतूस हैं, अब उनकी कोई वैल्यू नहीं है। और पूरी ताकत हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने लगा दिया, उसके बावजूद भी वो बुरी तरीके से हार गए। और जिन लोगों का आप नाम ले रहे हैं, ओम प्रकाश राजभर और निषाद पार्टी और पटेल जी, तो इन लोगों का कुछ चला नहीं, तमाम लोग वहाँ पे लगे हुए थे। और ये राजभर तो कह रहा था कि हमारी लड़ाई akhilesh yadav जी से है, उसके बावजूद भी दारा सिंह चौहान बहुत बुरी तरीके से वहाँ चुनाव हारे हैं। और दारा सिंह चौहान को मंत्री बना दें या प्रधानमंत्री बना दें, ओम प्रकाश राजभर को ये कुछ भी बना दें, क्योंकि ओम प्रकाश राजभर का चेहरा जनता के सामने है। कोई ऐसी उत्तर प्रदेश में पार्टी बता दीजिए जिसके पास वो न गए हों, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे पीस पार्टी हो, चाहे एम आई एम हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे कौमी एकता दल हो, चाहे निषाद लोगों की जो पार्टी हो, चौहान की पार्टी हो, सपा हो, हर पार्टी में जा कर के फिर भाजपा में गए हैं। तो भाजपा में ही खुद उनका विरोध है। तमाम जो भी भाजपा के नेता, चाहे अनिल राजभर हो, चाहे वो जो एम एल सी राजभर हैं, चाहे हृदय नारायण राजभर हैं, तमाम लोग इसका विरोध कर रहे हैं कि ओम प्रकाश राजभर को भाजपा में लेने से पार्टी का नुकसान हो रहा है। तो ओम प्रकाश राजभर और दारा सिंह चौहान से पार्टी का कहीं कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। और अगर ये पार्टी समझ रही है कि हम उत्तर प्रदेश की अट्ठी, अस्सी से अस्सी सीट जीत लेंगे, तो ये पार्टी भ्रम में है। अब भारत, ये पार्टी जो है ना, लोकतंत्र को ख़त्म करके धर्म तंत्र लाना चाहती है।
ठीक है, इस पर हम आराम से बात करेंगे। लेकिन जगन्नाथ जी, आप तो ओम प्रकाश राजभर जी के साथ काम किए हुए हैं, एक जमाने में वो आपके जूनियर हुआ करते थे। आपको क्या लगता है ओम प्रकाश राजभर अगर मंत्री बनते हैं तो लोकसभा चुनाव में राजभर समाज का वोट जाएगा?
उत्तर प्रदेश का घोसी का जो चुनाव है उसको पतीली का चावल के रूप में देखिए। जो फैसला घोसी की जनता ने दिया है वही फैसला आगामी चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को इस, इस प्रदेश की जनता देगी।
क्या लगता है भाई साहब कि घोसी का भूत पीछा नहीं छोड़ेगा क्या?
भारतीय जनता पार्टी के पास कोई योग्य व्यक्ति नहीं बचा है जिसको एमएलसी बनाया जा सके। दारा सिंह चौहान का जो घोसी में हाल हुआ, वहाँ निषाद पार्टी भी साथ थी। ओम प्रकाश राजभर रोज पों पों करते थे, उनके और उनके लड़के उस तरह की भाषा बोल रहे थे। योगी जी भी गए, उनके सारे नेता गए, सौ विधायक लगे थे, चौवालीस कैबिनेट के मंत्री लगे थे, फिर भी उन्होंने तिरालीस हज़ार वोट से हार का मुंह देखा। भाजपा को पता है कि ये दारा सिंह चौहान के आने से वो चौहान वोट नहीं आएगा। सबसे बड़ा जो चौहान का नेता है वो डॉक्टर संजय चौहान जी हैं, जो समाजवादी पार्टी के साथ हैं और शुरू से लेकर के साथ हैं। और ओम प्रकाश राजभर जो है कि राजभरों के मसीहा नहीं है, राजभरों के सबसे बड़ा इस उत्तर प्रदेश के नेता माननीय सुखदेव राजभर जी जो आज दिवंगत है, आज उनके लड़के समाजवादी पार्टी में विधायक हैं। और रामअचल राजभर जी जो राष्ट्रीय महासचिव है, चार बार कैबिनेट मंत्री रहे, पांच बार विधायक रहे, सांसद रहे, ये समाजवादी पार्टी में विधायक हैं। और ये लोग जो है राजभर समाज के नेता हैं, हर्ष राजभर हैं, डॉक्टर रमेश राजभर हैं और चंदौली के जिला अध्यक्ष सत्यनारायण राजभर है। समाजवादी पार्टी में राजभरों की भरमार है और ओम प्रकाश राजभर के बहकावे और छलाव में जनता आने वाली नहीं है।
ठीक है, नहीं है। अच्छा एक बात बताइए, बहुत पानी बह चुका घोसी के बाद से, तो अब अब तो मंदिर का निर्माण हो रहा है, प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, इन सबका असर तो होगा ना। ठीक है, घोसी हार गए हार गए, इसका ये मतलब तो नहीं है कि अब ओम प्रकाश राजभर और दारा सिंह चौहान का कोई असर ही नहीं होगा।
देखिए एक मिनट, ये हिंदुस्तान देश है, विशेष तौर से उत्तर प्रदेश ग्रामीण प्रधान देश है। एक कहावत है ना, गुड़ी दिखाता है, जहाँ जाए लाढ़ो रानी वहाँ पड़े पाथर पानी। ये सब दगे के दगे कारतूस हैं, इनका कोई वजूद नहीं है। कोई अपने पुत्र को राजनीतिक भविष्य के लिए जा रहा है। और ओम प्रकाश जी के बारे में, ओम प्रकाश जी के बारे में बनारस का बच्चा बच्चा जानता है।
आपका नाम क्या है?
आनंद चौरसिया एडवोकेट।
तो चौरसिया जी ये बताइए कि सारा गुड़ा गणित हिसाब किताब करने के बाद ही तो उनको एमएलसी बनाया जा रहा है, तो बीजेपी कुछ सोच समझ कर ही तो ये निर्णय ली होगी।
बीजेपी का काम है फूट डालो राज करो। ये चंद मुट्ठी भर लोगों को दिखाते हैं, हाँ, उनके तहत उनको आगे करके उनके समाज का शोषण करते हैं, उनके समाज का शोषण करते हैं। और ये उत्तर प्रदेश की जनता अच्छी तरह जान चुकी है।
देखिए, ऐसा है कि पिछड़ों, दलितों और मजलूमों के पार्टी सिर्फ समाजवादी पार्टी है। 2022 के चुनाव में समाजवादी पार्टी से जो है राज क्या नाम है दारा सिंह चौहान जी चुनाव जीते थे, लेकिन उनको क्या कौन सी ज़रूरत पड़ गई कि वो जो है इस्तीफा देकर जो है दूसरी पार्टी में चले गए। लेकिन वहाँ की बहुत सभ्य जनता ने जो है उनको बुरी तरीके से हरा दिया कि दारा सिंह चौहान हो या ये ओम प्रकाश राजभर जी हों, बैकडोर से जो सत्ता के पीछे पीछे इधर इधर घूमते रहते हैं। ले अगर समाजवादी पार्टी से विधायक हुए थे, वो जनता की खिदमत करते, आवाम की खिदमत करते तो वो एक विधायक रहते, लेकिन उनको मंत्री पद का लालसा थी। ओम प्रकाश राजभर जी हों या दारा सिंह चौहान हो, हर वक्त तो सत्ता के करीब इर्द गिर्द नाचते रहते हैं। जनता के बीच में चाहे राम ओम प्रकाश राजभर जी हों, चाहे दारा सिंह चौहान हो, चाहे इस समाज के लोगों ने इनको नकार दिया है और किसी भी दल से आएंगे वो।
अच्छा, नकार, ठीक है, नकार दिया है तो सजा भी तो मिल गई, dara singh हार गए चुनाव। लेकिन अब जब वो एमएलसी हो जाएंगे, मंत्री बन जाएंगे, तब तो dara singh कहेंगे ना कि एक बार तो आप लोगों ने सजा दे दी, अब तो कम से कम हमारे नाम पर एनडीए को, बीजेपी को वोट दे दीजिए। वोट मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
नहीं, dara singh chauhan के कहने पे जनता जो है, घोसी की जनता या कहीं की भी जनता जो है वोट देने के लिए नहीं निकलेगी कि वोट देने के लिए निकल रही है। dara singh chauhan को मंत्री बना दिया गया है तो इसका यह मतलब नहीं है कि वो पूरे उत्तर प्रदेश के जो है मालिक हो गए हैं और जो चाहेंगे वो होगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। हाँ, ये ज़रूर है कि dara singh chauhan को मंत्री इन्होंने बनाया तो अपनी सीट पे जो है इन्होंने एक एमएलसी चुन करके ये उनको बैठा दे रहे हैं, बस इसी का फ़ायदा।
अच्छा जगन्नाथ जी, आप तो चौहान बिरादरी से आते हैं, कुशवाहा बिरादरी से आते हैं, आप कुशवाहा बिरादरी से आते हैं। उत्तर प्रदेश में बाकी चीजें अपनी जगह हैं, लेकिन ये तो आप मानते हैं ना कि अभी भी जातिगत समीकरण एक बड़ा मुद्दा है। तो नुनिया है, राजभर है, है ना, कुशवाहा है, कोईरी कुर्मी समाज है, तो ये लोग तो देखेंगे ना कि हमारा नेता अगर मंत्री परिषद में शामिल है तो कम से कम हमारे हिस्से की जो परेशानी है वो तो कम से कम विधानसभा विधान परिषद में उठाएगा। इसका असर होगा कि नहीं होगा?
आदरणीय आप जान लीजिए, भाजपा जो जाति दिखा करके वोट लेना चाहती है, अब इस देश की जनता या इस प्रदेश की जनता जात देख करके वोट नहीं देगी। महंगाई, बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य पर इतना परेशान है कि वह अब जाति देखकर वोट नहीं देगी। आपके सामने देखिए प्रदर्शन हो रहा है, ये किसानों की ज़मीन बिना इनसे पूछे ले ली गई है और ये देखिए आपके सामने ये धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। तो इसलिए अब जात देख करके कोई भी इस देश की जनता वोट नहीं करने वाली है। वो परेशान है महंगाई से, बेरोजगारी से, शिक्षा से, स्वास्थ्य से और जुल्म से।
असर नहीं होगा।
कोई असर नहीं होगा।
कह रहे हैं कि जातिगत समीकरण कोई मुद्दा ही नहीं रहेगा।
देखिए,
और समाजवादी पार्टी हो, बहुजन समाज पार्टी हो या भारतीय जनता पार्टी हो, कांग्रेस हो, सारे लोग तो भाई कास्ट इक्वेशन पर ही टिकट बांटते हैं, चुनाव लड़ते हैं।
ऐसा है कि जातिगत जनगणना की मांग हमारी पार्टी समाजवादी पार्टी ने किया है और इस बार जातिगत जनगणना ही चलेगा। और जहां तक इन लोगों के मंत्री बनने का सवाल है, ये लाख मंत्री बन जाए, ये मंत्री रहे भी हैं, चाहे दारा सिंह चौहान हो और चाहे ओम प्रकाश राजभर हो, ये मंत्री रह करके अपने समाज के लिए कुछ नहीं किए, ये अपने परिवार के लिए जो है करना चाहते हैं। और ये जो है ओम प्रकाश राजभर सिर्फ अपनी दोनों बेटों के लिए काम कर रहे हैं, समाज के लिए उन्होंने आज तक एक काम नहीं किया, ना दारा सिंह चौहान काम किए हैं। अगर ये काम किए होते लोग तो ये चुनाव हारते नहीं। ये तो सपा की देन है कि दोबारा इनको हल्दी लग गई, ओम प्रकाश राजभर जो है विधानसभा में चले गए। मैं चुनौती दे के कहता हूं कि अगर इनकी हैसियत हो इस्तीफा दे करके चुनाव लड़ के देख लें, ये किसी कीमत पे ओम प्रकाश राजभर, चाहे दारा सिंह चौहान हो चाहे निषाद हो, ये कोई चुनाव जीतने वाले नहीं है। जनता इनके के चेहरों को देख चुकी है, जनता पहचान चुकी है। अब जनता आने वाले दिनों में इंडिया गठबंधन को जो तमाम पार्टियां एक हुई हैं उनको वोट दे करके 2024 में भाजपा की विदाई करेगी, ये तय है।
ये तो कह रहे हैं कि परिवारवाद से ग्रसित है ये ओम प्रकाश राजभर और दारा सिंह चौहान और संजय निषाद जैसे लोग।
इनसे अधिक आप भी जानते हैं, क्योंकि लोकतंत्र में पत्रकार चौथा खंभा है और चौथा खंभा आप देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं टंगा हुआ है कि यूपी मीडिया सच गायब, ये हम नहीं टंगे हैं। इस समय जो जनता की मूल समस्या है, शिक्षा, पढ़ाई और दवाई, शिक्षा, पढ़ाई, दवाई और महंगाई, हिंदुस्तान की जनता, विशेष तौर से उत्तर प्रदेश की जनता इससे त्रस्त है।
महंगाई,
बच्चे विद्यालय में नहीं जा पा रहे हैं, बच्चे विद्यालय में नहीं जा रहे हैं।
अरे तो 2022 में तो दवाई, पढ़ाई, महंगाई सारी बात, बातें लेकर तो लोग गए ही थे जनता के बीच, तब भी 275 सीट जनता ने बीजेपी को दिया ना भाई।
बीजेपी कैसे चुनाव जीतती है ये आप लोग से ज़्यादा कोई नहीं जानेगा। ये प्रशासनिक दबाव डाल कर करके, जब चुनाव आएगा तो कोरोना दिखा करके और तरह तरह के झूठे वादे कर करके और ये तमाम इस तरह से तीन पाँच करके ये चुनाव जीतते हैं। जनता इनको उतना वोट नहीं देती है। समाजवादी पार्टी सर्वकालीन सबसे ज़्यादा सैंतीस परसेंट वोट पाई। और ये जो है कि आप देख लीजिए पूरा उत्तर प्रदेश धरने पर है। उनहत्तर हज़ार वाले शिक्षक जो टीचर हैं वो धरने पर हैं, लाठी खा रहे हैं, किसान लाठी खा रहे हैं, महिलाएं लाठी खा रही हैं, आशा लाठी खा रहे हैं। यहाँ देख लीजिए आप कचहरी की तरफ, यहाँ भी किसान धरने पर हैं इस प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में, और छात्र धरने पर है, रोजगार का पता नहीं है और जो सारे चीज़ें सरकारी प्राइवेट में बिकती जा रही है। रहा दारा और ओम प्रकाश राजभर का, ये लोग पहली बार कोई मंत्री थोड़े बन रहे हैं कि इनके बिरादरी के लोग बहुत इनको मान सम्मान देगी। ये तो पहले भी मंत्री थे, नकारे टाइप के लोग हैं। ये लोग मंत्री बनते हैं और अपना काम करते हैं, इनको जनता और अपने बिरादरी से कोई मतलब नहीं है।
चलिए तो, तो अब हम यही यहीं पर बस इतना ही समय था हमारे पास।
एक चीज़ और, ओम प्रकाश राजभर।
तमाम लोगों का ये कहना है कि घोसी का घोस्ट, यानी जो घोसी में चुनाव हारे दारा सिंह चौहान, वो अतीत दारा सिंह चौहान का पीछा नहीं छोड़ेगी। ओम प्रकाश राजभर पूरी ताकत लगा दिए, घोसी उपचुनाव नहीं जीता पाए दारा सिंह चौहान को। तो कुल मिलाकर जो हमारी चर्चा का मुख्य विषय था कि दारा सिंह चौहान और ओम प्रकाश राजभर के एक बार फिर से मंत्री बनने से क्या लोकसभा चुनाव में बीजेपी और एनडीए को इसका फायदा मिलेगा? लोगों का कहना है कि कोई फायदा नहीं मिलेगा, ये दगे हुए कारतूस हैं। Amit Singh, TV9UP, Varanasi.